ओके, स्वागत है दोस्तों एक नए टॉपिक में। तो आज का जो अपना टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये जो पूरी सीरीज है ICT concept या ICT सीरीज बोल दो इसको, तो ये जो पूरी सीरीज है इसी टॉपिक के ऊपर बनी हुई है। तो आज का जो अपना टॉपिक है वह है Market Structure Shift, जिसको MSS भी बोलते हैं। तो ये जो Market Structure Shift है इसको lower time frame पे देखना है, higher time frame पे देखना है। इसके अलावा इसका यूज क्या है, मेन यूज किस टाइम फ्रेम पे है। इसके अलावा अपन यहाँ पे ये भी बात करेंगे कि smart money concept में change of character CHOCH होता है और ICT के अंदर जो होता है वो होता है आपका MSS Market Structure Shift. इन दोनों में फर्क क्या है, ओके, किस तरह स्ट्रक्चर मैपिंग करनी है ये भी अपन यहाँ पे समझेंगे, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि ICT और SMC दोनों अलग अलग कॉन्सेप्ट है। इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना के रखी है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है पहले उस वीडियो को देखो, इसके बाद में जितनी भी पुरानी वीडियो है उसको पहले देखो, क्योंकि मैंने यहाँ पे पूरा कॉन्सेप्ट स्टेप बाय स्टेप बनाया है। तो चलिए आज के टॉपिक को समझते हैं। पहले ड्राइंग बोर्ड पर जाते हैं, ड्राइंग बोर्ड पर चीजों को समझते हैं, उसके बाद में चार्ट पे जाके कुछ एग्जांपल वगैरह देखेंगे। तो चलिए चलते हैं अपन ड्राइंग बोर्ड पे। ओके, तो अभी आ गए अपन ड्राइंग बोर्ड पे। यहाँ पे कुछ चीजें मैंने आपके लिए ड्रॉ करके रखी हैं, इनको अपन समझ लेते हैं, फिर अपन आगे चलेंगे। सबसे पहले बात करते हैं SMC, smart money concept की। Smart money concept के अंदर एक शॉर्ट फॉर्म होती है CHOCH. CHOCH का मतलब क्या होता है? Change of character. अब यही change of character जो है ना वो ICT के अंदर होता है MSS, Market Structure Shift. अब मैं Market Structure Shift बोलता हूं या change of character बोलता हूं, दोनों का नाम अलग अलग है, काम एक ही है। कुछ लोग सेम मानते हैं, कुछ लोग अलग अलग मानते हैं, बाकी हैं सेम ही। ओके, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, थोड़े बहुत चीजें अलग है, बाकी ये चीजें सेम ही काम करती हैं। देखो अपने को एग्जाम वगैरह नहीं देना है तो इतना डीपली मत जाओ कि ये चीजें अलग कैसे हैं क्या नहीं, ये चीजें सेम ही है। मैंने बोल दिया ये सेम है तो सेम ही है, ठीक है। रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, दूसरी वीडियो देखने की आपको जरूरत अब नहीं है सर। ओके, क्या डिफरेंस है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखो smart money concept के अंदर होता है change of character. ये जो change of character होता है ना, ये यूज होता है स्ट्रक्चर मैपिंग के लिए। स्ट्रक्चर मैपिंग मतलब जैसे बीओस हो रहा है या CHOCH हो रहा है, मतलब ट्रेंड रिवर्स हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके लिए यूज होता है change of character. और ICT के अंदर ये जो MSS होता है, Market Structure Shift होता है, ये एंट्री कंफर्मेशन के लिए यूज होता है। समझा दो किस तरह यूज करना है, आप इन दोनों का किस तरह आप यूज कर सकते हो। देखो ये जो दोनों है ना, CHOCH और MSS Market Structure Shift, इन दोनों को अपन अलग अलग रखेंगे। जहां पे आप CHOCH लिखोगे इसका मतलब आप higher time frame को देख रहे हो। जैसे अगर मान लो कहीं पे आपने CHOCH लिखा है, यहाँ पे मान लो आपने CHOCH लिख दिया, इसका मतलब आप higher time frame use कर रहे हो। कहीं पे आपने MSS लिखा, Market Structure Shift लिखा, मतलब आप lower time frame की बात कर रहे हो। ओके, बाकी दोनों एक ही चीज है। मैं अगर higher time frame पर CHOCH लिखता हूँ, lower time frame पर CHOCH लिखता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। ये होते कैसे, इनको अपन थोड़ा समझ लेते हैं। चलिए सबसे पहले ICT SMC के अंदर आपको मैंने बताया कि SMC के अंदर क्या होता है, क्लियर बीओस होता है, बीओस, ये बीओस, ये बीओस, ये सारे क्लियर बीओस है। ओके, बट ICT के अंदर जो होता है वो MSB होता है, Market Structure Break होता है। ये कैसा होता है, जैसे यहाँ पे अगर ये क्लियर बीओस कर रहा है, ये सारे फेक बीओस है। इसके अंदर क्या होना चाहिए, जैसे बीओस हुआ, ये जो लिक्विडिटी है इस लिक्विडिटी को हंट करे, इंड्यूसमेंट को हंट करे और फिर ऊपर की तरफ कैंडल क्लोज करे, तो यहाँ पे होगा सर आपका MSB, Market Structure Break. कब होगा सर, जब प्रीवियस लो की लिक्विडिटी को मार्केट हंट करेगा तब जाके स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ। बट यहाँ पे smart money concept के अंदर सिंपल होती है, बीओस बीओस करता है market, high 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 low high high बनाता है तो वो बीओस कह देते हैं उसको। ओके, ICT के अंदर क्या है, लिक्विडिटी वगैरह हंट होती है, उसी के बाद में स्ट्रक्चर वगैरह बनते हैं। तो जो प्रीवियस वीडियोस हुई थी उसके अंदर आपको मैंने डिटेल में बताया है MSB के बारे में। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है उस वीडियो को आप देख लेना, आप समझ जाओगे। अब बात करते हैं यहाँ पे change of character के बारे में, CHOCH कैसे होता है या Market Structure Shift कैसे होता है। देखो higher time frame की बात करते हैं, जब market higher time frame है, जैसे ये बीओएस कर रहा है, बीओएस कर रहा है, बीओएस कर रहा है, यहाँ पे मार्केट ने लिक्विडिटी उठा ली। अब ये जो मार्केट ने लिक्विडिटी उठाई है, कुछ लोग इसी को ही बोल देते हैं CHOCH, कुछ लोग इसी को CHOCH बोल देते हैं, कुछ लोग इसको एमएमएस भी बोल देते हैं, सॉरी MSS भी बोल देते हैं, Market Structure Shift भी बोल देते हैं। बट अगर अपन higher time frame के हिसाब से देखें तो ये लिक्विडिटी भी हो सकती है, इंड्यूसमेंट भी हो सकता है, क्योंकि ICT जो है वो ये कहते हैं कि जब मार्केट प्रीवियस लो को उठाएगा, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, कैंडल क्लोज भी हो सकती है या विक भी लग सकती है। कहने का मतलब क्या है कि मार्केट यहाँ पे आके इस तरह रेड कैंडल, इस तरह आपको रेड कैंडल विक भी दिख सकती है और बॉडी क्लोज भी दिख सकती है। अगर बॉडी क्लोज हो जाती है तो उसको बोलते हैं इंड्यूसमेंट, अगर विक लगती है तो उसको बोलते हैं लिक्विडिटी स्वीप। समझ में आया? दोनों अलग अलग चीजें। देखो अगर विक लग जाती है तो यहाँ पे क्या हुआ, लिक्विडिटी स्वीप हुई, लिक्विडिटी हंट हुई, कैंडल क्लोज हो गई, और कैंडल क्लोज होने के बाद में अगर वापस ग्रीन कैंडल अंदर आ जाती है, इससे बड़ी कैंडल, मान लो इससे बड़ी कैंडल अंदर आ गई, मतलब क्या हुआ, ये ये अपना फेक आउट हुआ है। फेक आउट ही बोलते हैं ना इसको। सपोर्ट रेजिस्टेंस आपने देखा होगा कि अगर रजिस्टेंस का ब्रेकआउट होता है छोटी कैंडल से और बड़ी कैंडल अंदर आ गई तो वो फेक आउट हो जाता है। तो वैसे ही सेम चीज यहाँ पे देखो, एक रेड कैंडल ने ब्रेक करा, उससे बड़ी ग्रीन कैंडल अंदर आ गई, मतलब इंड्यूसमेंट। एग्जाम्पल समझ में आया? ओके, तो ये इंड्यूसमेंट और लिक्विडिटी, इसके ऊपर अपने अलग से टॉपिक होंगे आगे, तो अपन इसको डिटेल में बात करेंगे। अभी अपन CHOCH को समझ रहे हैं या Market Structure Shift को समझ रहे हैं, उसको आप समझो। तो मैं इसको हटा देता हूं। अब यहाँ पे देखो, ये जो आपका higher time frame पे हुआ है, ये क्या हुआ सर, आपका CHOCH हो गया। अब ये जो CHOCH है ये रियल है या नहीं कैसे पता चलेगा, क्योंकि अपन अगर देखें, अगर मान लो ये वन आवर्स का स्ट्रक्चर है, एक मिनट, अगर मान लो ये आपका वन आवर्स का स्ट्रक्चर है, अब ये वन आवर्स, वन आवर्स के स्ट्रक्चर पे बीओस हुआ है या CHOCH हुआ है या नहीं हुआ, ये कैसे पता लगाएं? देखो अगर मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक करता हो, बीओस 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 और यहाँ पे ब्रेक कर देगा, तो अपने को यूज करना पड़ेगा सर higher time frame. अगर मार्केट कोई higher time frame, higher time frame मतलब यहाँ पे मैं ये भी लिख देता हूँ कौन सा higher time frame, daily weekly. अगर मान लो डेली वीकली के कोई एफवीजी के अंदर, फेयर वैल्यू गैप के अंदर या ऑर्डर ब्लॉक या सप्लाई डिमांड, डेली पे अपन जो ड्रॉ करेंगे उसको सप्लाई डिमांड बोलेंगे, वो भी अपन आगे बात करेंगे। मान लो डेली के, डेली की, डेली और वीकली के सप्लाई या डिमांड या फेयर वैल्यू गैप के अंदर मार्केट आता है और आने के बाद में वन आवर्स या टू आवर्स के ऊपर, ये आप देख रहे हो वन आवर्स के ऊपर, वन आवर्स के ऊपर CHOCH हो जाता है, मार्केट इसको ब्रेक कर देगा तो ये अपना हो जाएगा CHOCH, ये कंफर्म CHOCH है क्योंकि मार्केट एक जोन के अंदर है। यहाँ पे मैं ये भी लिख देता हूँ, मान लो यहाँ पे मैं जोन लिख देता हूँ, ये daily sell zone, daily, daily का सेल जोन है। अब ये कोई भी सेल जोन हो सकता है, ठीक है, कोई अपना एफवीजी फेयर वैल्यू गैप हो सकता है, ऑर्डर ब्लॉक हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे अपन ने ड्रॉ कर दिया। अब इसको टेस्ट करा, टेस्ट करने के बाद में ये जो बीओस हुआ है ये आपका क्या है, इंड्यूसमेंट है, ये अपसाइड की तरफ इंड्यूसमेंट है, मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेक करा, ये आपका हो गया change of character CHOCH, क्योंकि higher time frame के हिसाब से मार्केट ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया स्ट्रक्चर को। ब्रेक, ये देखो ये जो आपका है ना CHOCH, इसको कुछ लोग CHOCH बोलते हैं, change of character बोलते हैं, कुछ लोग क्या बोलते हैं MSS बोलते हैं, और कुछ लोग बीओस भी बोलते हैं। सबका अपना अपना तरीका, कुछ लोग इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। ओके, तो नाम अलग अलग है, काम एक ही है कि भाई हाँ स्ट्रक्चर, आपको बस इतना पता होना चाहिए कि स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ है या स्ट्रक्चर चेंज हुआ है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, स्ट्रक्चर चेंज हुआ है, तो अब इसको आप CHOCH भी बोल सकते हो, इसको आप Market structure shift भी बोल सकते हो। तो मैं इसको हटा देता हूँ। चलो यहाँ पे अपन ने लिख दिया सर ये चोच, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। ये हो गया अपना चोच। अब चोच होने के बाद में अपन क्या करेंगे, ऑर्डर ब्लॉक ड्रॉ करेंगे। डायरेक्ट ट्रेड तो कर नहीं सकते क्योंकि हाई टाइम फ्रेम है, वन ओवर है। तो अपन क्या करेंगे, जैसे एफवीजी मान लो आप यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप ड्रॉ कर रहे हो या ऑर्डर ब्लॉक ड्रॉ कर रहे हो, आपको ट्रेड कहाँ कहाँ पे करना है वो भी अपन आगे वाली वीडियोस के अंदर बात करेंगे। अभी सिर्फ अपन Market Structure Shift को समझ रहे हैं। तो ये मान लो ऑर्डर ब्लॉक है, higher time frame one hours का ऑर्डर ब्लॉक है। यहाँ पे मैं ये लिखता हूँ ऑर्डर ब्लॉक वन आवर्स का। अब ये जो पिंक लाइन है ये आपका वन आवर्स का ऑर्डर ब्लॉक है, इसके अंदर मार्केट आता है। आने के बाद में सर यहाँ पे जैसे इसको टेस्ट करता है, वो टेस्ट करने के बाद में इसको break करता है। ये हो गया आपका क्या सर, Market Structure Shift, आपका चोच हो गया, लोअर टाइम फ्रेम पे चोच हो गया। ये हो गया Market Structure Shift. इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, Market Structure Shift. अब कुछ लोग, जैसे कल की जो वीडियो हुई थी उसके अंदर मैंने ये भी बताया था आपको कि जैसे आपका चोच होता है, जैसे स्ट्रक्चर break होता है, जैसे बीओस हुआ, अब बीओस होने के बाद में मार्केट प्रीवियस लो की लिक्विडिटी को हंट करे, तो ये तो वन ओवर्स के हिसाब से क्या हो गया, वन ओवर्स के हिसाब से ये तो MSS होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ है मार्केट, सॉरी वन ओवर्स के हिसाब नहीं, वन मिनट के हिसाब से यहाँ पे स्ट्रक्चर break नहीं होना चाहिए या चोच नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मार्केट यहाँ से जाके वापस ऊपर की लिक्विडिटी को हंट करेगा, फिर break करेगा, तब जाके स्ट्रक्चर break होगा। कुछ लोग ऐसा भी देखते हैं, मतलब फर्स्ट टाइम मार्केट जब कोई चोच करेगा वो चोच फेक होगा और वापस ऊपर की तरफ बीओस करेगा, उसके बाद नीचे की तरफ मार्केट जो break करेगा वो होगा रियल चोच। कुछ लोग इस तरह भी देखते हैं, बट ये चीज गलत है। जब मार्केट वन ओवर के सेलिंग के लेवल में आ चुका है और फर्स्ट टाइम आपको लोअर टाइम फ्रेम पर चोच मिल रहा है तो उसको चोच मानो, market structure market structure shift मानो और सेल कर दो। जो भी ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है, जैसे मार्केट आ गया वन ओवर्स के आपके ऑर्डर ब्लॉक के अंदर, जैसे ही फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पे क्या कर दिया, स्ट्रक्चर break करा, डाउन साइड की तरफ change of character कर दिया या Market Structure Shift करा, आप लोअर टाइम फ्रेम में वन मिनट पे ऑर्डर ब्लॉक बना के ट्रेड वगैरह कर सकते हो सर। ओके सर, आपको जरूरी नहीं है कि आप वापस वेट करोगे नीचे की तरफ क्या करें, नीचे की तरफ बीओस करें, नीचे की तरफ चोच करें, वापस ऊपर की तरफ चोच करें और फिर इस तरह करें, ये आपका जरूरी नहीं है सर। ओके सर, समझ गए। मतलब कहने का मतलब क्या है, देखो change of character की बात कर लेते हैं हायर टाइम फ्रेम, मैं आपको वापस रिवीजन कराता हूं। देखो वन ओवर्स का जो अपना change of character होता है या टू ओवर्स के ऊपर आप change of character देखते हो, वो कहां पे होना चाहिए, डेली के सेल जोन के अंदर। मान लो डेली पे कोई फेयर वैल्यू गैप है, मैं यहाँ पे ये भी बना देता हूँ, मान लो ये डेली का आपका सेलिंग का जोन है, इसके अंदर आता है और वन ओवर्स के ऊपर मार्केट टेस्ट करते ही वन ओवर्स के ऊपर चोच मिल जाता है या टू ओवर्स के ऊपर चोच मिल जाता है, ये चोच आपका वैलिड है सर, ये चोच आपका वैलिड हो गया। अब वैलिड होने के बाद में आप क्या करोगे, सेलिंग के लिए ऑर्डर ब्लॉक या एफवीजी फेयर वैल्यू गैप बनाओगे वन ओवर्स के ऊपर, ये आपने बना दिया ऑर्डर ब्लॉक या fair value gap, FVG fair value gap बना दिया। अब इसके अंदर मार्केट आएगा तो थ्री मिनट और वन मिनट पे आप शिफ्ट हो जाओगे कंफर्मेशन के लिए। थ्री मिनट और वन मिनट पे जैसे ही मार्केट को टेस्ट करता है, टेस्ट करने के बाद में चोच करता है, ऑर्डर ब्लॉक बनता है, आप सेल कर सकते हो। बट यहाँ पे एक और चीज है सर कि इसके अंदर भी आईसीटी के जो ट्रेडर है वो ट्रेड नहीं करते, इस तरह डायरेक्ट ट्रेड वो नहीं करते, वो वेट करते हैं। जैसे यहाँ पे वन मिनट, ये वन मिनट की बात कर रहा हूं मैं, इसको कर देता हूं ब्लू लाइन, चलो ये अपना हो गया वन मिनट। अब मैं जो अंदर ड्रॉ करूंगा ना ये वन मिनट होगा, ओके, ये वन मिनट। अब वन मिनट के ऊपर क्या होना चाहिए सर, जिसे मार्केट break करेगा तो ये एग्रेसिव तरीके से break करना चाहिए, मतलब यहां से मार्केट गिरा रेड रेड कैंडल, जिसको डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं, तो जैसे रेड रेड कैंडल बना के गिरेगा ना, तो यहां से रेड कैंडल बना के गिरा, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया। इसके बाद में बीच में आपका फेयर वैल्यू गैप होना चाहिए, क्या होना चाहिए, वन मिनट के ऊपर आपका एफवीजी फेयर वैल्यू गैप होना चाहिए। फेयर वैल्यू गैप बन गया, बनने के बाद में मार्केट जब नीचे की तरफ जाएगा एक बार पुल बैक लेगा। Okay, market order block FVG fair value तक नहीं जाएगा, मार्केट पहले ही गिर जाएगा। ये गिर गया, देखो यहाँ पे सेलिंग के जोन पे नहीं आया, वन मिनट पे सेलिंग के जोन पे नहीं आया, पहले ही गिर गया मार्केट। गिरने के बाद में इसके ऊपर लिक्विडिटी है, जो लोग यहाँ पे बीच में सेल कर रहे हैं इसकी लिक्विडिटी है, इसकी लिक्विडिटी को मार्केट उठाए और जो भी आपका एफवीजी फेयर वैल्यू गैप या ऑर्डर ब्लॉक है इसको टेस्ट करे, ये एक परफेक्ट ट्रेड होती है। तो इसको बोलते हैं market structure shift technique. Okay, entry confirmation technique भी इसको आप बोल सकते हो। तो यहाँ पे ये जो वन मिनट पे हो रहा है, जो अपन देख रहे हैं कि मार्केट जब ब्रेक करेगा तो तुरंत लगातार कैंडल बना के ब्रेक करे, फिर उसके अंदर इंबैलेंस हो और इंबैलेंस जो है वो टेस्ट ना हो, फिर लिक्विडिटी लिक्विडिटी क्रिएट करे। जैसे यहाँ पे ये इंबैलेंस बना, इसकी लिक्विडिटी क्रिएट करी, फिर इंबैलेंस टेस्ट किया, ये होती है कंफर्मेशन, एंट्री टेक्निक कंफर्मेशन। ये है आपका मार्केट स्ट्रक्चर, मतलब ये रूल है आपके, ये रूल आपके फिलअप होंगे तब जाके आपके ट्रेड बनेगी। अगर ये रूल नहीं बनेंगे ट्रेड नहीं होगी। तो चोच जो है वो स्ट्रक्चर मैपिंग के लिए अपन यूज कर रहे हैं higher time frame पे कि डेली वीकली के जोन में आएगा और चोच मिलेगा फर्स्ट टाइम, वो चोच अपना वैलिड होगा, ये इंड्यूसमेंट नहीं होगा। हाँ, एक और चीज कि अगर मान लो मार्केट डेली के जोन में नहीं आता है, ये भी बताना मैं भूल गया, ये भी बताता हूँ। जैसे मान लो एक डेली का जोन में ये ब्लू लाइन है, डेली का जोन, ओके, डेली का सेल जोन है, ये डेली का सेल जोन है, मार्केट यहाँ पे नहीं आता है और नहीं आया और वन आवर्स के ऊपर या टू आवर्स के ऊपर चोच कर दिया इसने, ये आपका हो सकता है इंड्यूसमेंट। मार्केट यहाँ हो सकता है यहाँ से अपसाइड की तरफ जाए तो ये होगा आपका MSB, मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मार्केट एक सेल के जोन में नहीं था। जब डेली के सेल जोन को टैप करेगा और फर्स्ट टाइम चोच करेगा, जैसे डेली के जोन के अंदर आया और वन आवर्स के ऊपर कैंडल क्लोज कर गया, तो ये चोच माना जाएगा क्योंकि ये मार्केट सेलिंग के जोन में है। बट अगर ये सेलिंग के जोन में नहीं है और वो पहले ही चोच कर रहा है तो वो इंड्यूसमेंट भी हो सकता है। ठीक है, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूं, हो सकता है ये बोल रहा हूं कि मार्केट वापस अपसाइड की तरफ ब्रेक कर दे, क्योंकि यहाँ पे कोई सेलिंग का जोन नहीं है, सेलिंग का जोन ऊपर है तो वो ऊपर जाने के लिए भी ट्राई कर सकता है। तो I hope आपको चोच और MSB के बारे में समझ में आ गया होगा, सॉरी MSS के बारे में, मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक के बारे में समझ में आ गया होगा। तो अभी अपन चलते हैं चार्ट के ऊपर, कुछ एग्जाम्पल वगैरह देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से चीजें क्लियर हो जाए। तो चलिए चलते हैं चार्ट पर। ओके, तो अभी आ गए अपन चार्ट के ऊपर। ये जो चार्ट है ये G B P U S D two hours का चार्ट है। अगर आपको बैक टेस्ट करना है तो ये जो नीचे डेट दिख रही है यहाँ पे आके आपको बैक टेस्ट वगैरह करना ही है, ठीक है, करना नहीं है, करना ही है, आपको आना है। जब एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ उसके बाद में आप खुद आओ, कोई बात नहीं, आपके पास में बाहर रिप्ले मोड नहीं है तब भी आप कर सकते हो। कुछ नहीं, लेवल वगैरह ड्रॉ करने, जब आप लेवल वगैरह भी ड्रॉ करोगे तब भी बहुत सारी चीज़ आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये एग्जाम्पल है आपका। सबसे पहले MSB मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक को अपन मार्क कर लेते हैं। आपको मैंने बताया ICT के अंदर मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक कैसे होता है। अगर ये क्लियर बीओस कर रहा है, ये बीओस हुआ, ये बीओस हुआ, ये क्या MSB है? नहीं है। मार्केट कुछ इस तरह होना चाहिए, स्ट्रक्चर ब्रेक करता है, प्रीवियस swing low या पुल बैक की लिक्विडिटी को हंट करे, हाई कंफर्म ब्रेक करे, ये होगा आपका MSB मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक। ऐसा ही होना चाहिए। देखते हैं यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं इसके भी, और फिर अपन मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट को भी समझेंगे। जैसे यहाँ पे देखो, ये आपका हाई पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ पे मार्केट ने यहाँ पे से देखो ये स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ, यहाँ पे क्या हुआ सर, स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ, इसने थोड़ी यहाँ पे वीक लग गई। ये देखो ये ये जो वीक लग रही है ये क्या है, ये आपका इंड्यूसमेंट शिफ्ट है। ओके, फिर अपन इस वीक का ब्रेक होने वेट करेंगे, ये वीक भी यहाँ क्लोज नहीं, ये वीक यहाँ पे क्लोज हुई, और मान लो आपका यहाँ पे हो गया आपका बीओएस या MSB मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। कुछ लोग इस तरह लाइन ड्रॉ करते हैं, बाकी इस वीक के ब्रेक होने पे होता है स्ट्रक्चर वगैरह ब्रेक होता है। ओके, तो ये हो गया आपका MSB मार्केट स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। क्या ये रियल है?
रियल है नहीं है, क्योंकि इसने इसके जो लो की लिक्विडिटी है उसको टेक नहीं किया, मतलब हंट नहीं करा, तो ये आपका फेक है। ओके, अब वेट करते हैं और ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पे एक और हायर हाई, ठीक है, ये अपना हायर हाई बना नहीं है, यहाँ पे आ गया मार्केट। बाकी इसने इसकी लो को लिक्विडिटी को हंट कर दिया। जैसे ही लो की लिक्विडिटी हंट हुई सर, यहाँ की लिक्विडिटी हंट हुई, इंड्यूसमेंट ट्रैप हुए लोग, इसके बाद में ये अपना हाई कंफर्म हो गया। ये क्या हो गया, हाई कंफर्म हो गया। अगर इसके ऊपर बॉडी क्लोज हो जाती, अगर इसके ऊपर बॉडी यहाँ पे क्लोज हो जाती तो क्या हो जाता, MSB market structure break हो जाता। बट यहाँ पे क्या बॉडी क्लोज हुई है, नहीं हुई, यहाँ पे आपकी बॉडी क्लोज नहीं हुई, वीक लग गई। जैसे ही वीक लगी, अब इस वीक का break होने का अपन वेट करेंगे। ये वीक break हुई, यहाँ पे हो गया MSB market structure break हो गया। अब ऑर्डर ब्लॉक वगैरह अपना बनेगा। तो आपको समझ में आ गया, जैसे लिक्विडिटी हंट होती है वैसे स्ट्रक्चर पॉइंट बनते हैं और पॉइंट बनने के बाद में उसके break के ऊपर अपन ट्रेड वगैरह करते हैं। ये सारी चीजें आपकी सिंपल है। अब यहाँ पे देखो, ये जो स्ट्रक्चर है, इस पूरे स्ट्रक्चर को अगर मैं डेली के हिसाब से देखता हूँ, जैसे अगर मैं डेली पे कर दूँ, चलो डेली पे आ जाते हैं। अब डेली पे आने के बाद में स्ट्रक्चर को देखें तो ओके, यहाँ पे आपका MSB है, चलो उसको रहने देते हैं। यहाँ पे देखो, ये डेली के हिसाब से हो गया सर आपका BOS, break of structure. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये भी MSB लिख देता हूँ, MSB market structure break. अब यहाँ पे लिक्विडिटी वगैरह देखना है, आप देख सकते हो, बट मैंने अभी सिंपल समझाने के लिए आपको लिखा। बाकी आप यहाँ पे भी हाई लो, जैसे इसने इसकी लो की लिक्विडिटी को, स्विंग लो को हंट किया है प्रीवियस कैंडल को, देखो यहाँ पे ये लिक्विडिटी हंट हुई है, हंट होने के बाद में हाई कंफर्म, ये आपका कहलाएगा। ये आपकी लिक्विडिटी को हंट करके स्ट्रक्चर को break कर रहा है, MSB इसको अपन कह सकते हैं। मतलब देखो बीओस होता है या CHOCH होता है, अगर आप देख रहे हो, अगर लिक्विडिटी इंड्यूसमेंट देख रहे हो, अगर वो चीज आपको मिल रही है, कोई हाई की लिक्विडिटी, लो की लिक्विडिटी या कैंडल की लिक्विडिटी को भी हंट कर रहा है, कैंडल की लिक्विडिटी को हंट मतलब देखो जैसे ये हाई एक कैंडल बनाता हूँ, ये अपनी बन गई मान लो ग्रीन कैंडल, ये बन गई ग्रीन कैंडल, ये अपन ले लेते हैं इसको ग्रीन, ये ग्रीन कैंडल, और बीच में बन गई रेड कैंडल, ये बन गई रेड कैंडल, ये बन गई अपनी रेड कैंडल। अगर रेड कैंडल की विक इसकी प्रीवियस लो को हंट कर लेती है, इस तरह विक लग जाती है यहाँ पे, तो क्या हो गया सर अपना, और कोई भी ग्रीन कैंडल अगर ये इस तरह भी ग्रीन कैंडल बन जाती है ना, तो ये भी एक पुल बैक होता है। पुल बैक यानी अगर कोई कैंडल नीचे आके इसकी लिक्विडिटी को हंट करेगी और ऊपर स्ट्रक्चर को break करेगी, कैंडल क्लोज करेगी, तो ये स्ट्रक्चर break माना जाता है। कुछ लोग इस तरह भी देखते हैं सर, मतलब तीन कैंडल, सिर्फ एक कैंडल जो है अगर लो को हंट करती है, विक भी लग जाती है ना, उसको वो मान लेते हैं कि लिक्विडिटी हंट हुई है सर। समझ में आया? चलो यहाँ पे मैं बताता हूँ, देखो, अरे यार ये पूरा हट गया, इसको मैं हटा देता हूँ। ओके चलो ये हट गया। अब यहाँ पे देखो, अगर आप इसकी विक को ध्यान से देखोगे, देखो ये दोनों विक को देखो, इसकी विक जो है ना वो इस प्रीवियस कैंडल की प्रीवियस जो विक है वो अपनी इस कैंडल की रेड रेड वाली विक के नीचे गई है। मतलब यहाँ पे क्या हुई, लिक्विडिटी स्वीप हुई, लिक्विडिटी स्वीप हुई, ये MSB कह सकते हैं, कह सकते हैं इसको। ओके, कुछ लोग इस तरह भी ड्रॉ करते हैं, बाकी आपको मैंने किस तरह ड्रॉ करना है वो मैंने आपको समझा दिया। अब यहाँ पे MSB मैं एग्जांपल के एग्जांपल के लेता हूँ कि यहाँ पे मान लो MSB हो गया, Market Structure Break आपका हो गया डेली के ऊपर। अब डेली के हिसाब से आप लास्ट अपोजिट कैंडल, जैसे यहाँ पे इंबैलेंस वगैरह आप देखोगे तो इंबैलेंस भी है, यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप भी है, बट अपन ऑर्डर ब्लॉक को ले लेते हैं, ये अपन डेली के डिमांड जोन, इसको मैं डिमांड जोन बोल देता हूँ, ये अपना हो गया डिमांड जोन। ये जो ग्रीन लाइन आप देख रहे हो, ग्रीन बॉक्स देख रहे हो, ये अपना डिमांड जोन है। अब मैं आ जाता हूँ टू ओस के ऊपर। ओके, अब मैंने कर दिया इसको टू ओस के ऊपर। अब टू ओस के ऊपर करने के बाद में यहाँ पे ये आपका हो गया डेली पे। ओके, ये जो मैंने MSB लिखा है, ये बड़ी लाइन, ये आपका डेली का MSB है, स्ट्रक्चर break पॉइंट है। अब यहाँ पे देखो ये हो गया आपका स्ट्रक्चर break, यहाँ पे गया मार्केट और ये लिक्विडिटी को हंट किया, यहाँ पे ये लिक्विडिटी हंट हुई।
अब लिक्विडिटी हंट हुई, हंट होने के बाद में मार्केट आ गया सर किसके अंदर आ गया, मार्केट डिमांड जोन, डेली के डिमांड जोन में आ गया। इस पे स्ट्रक्चर break हुआ, यहाँ पे break नहीं हुआ था, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे क्या हो गया था, विक लग गई थी, एक मिनट, यहाँ पे विक लग गई थी, फिर अपना ये स्ट्रक्चर पॉइंट आ गया, मतलब इंड्यूसमेंट शिफ्ट हो गया। अगर मार्केट एक बार स्ट्रक्चर break नहीं कर पाता और वहां पे विक लगा देती है, मतलब विक लग जाती है, तो फिर आपको वेट करना है उस विक का break होने का। समझ में आया सर? यहाँ पे देखो break करने के लिए आया, break नहीं कर पाया, विक लग गई। अब इस विक का break होने का आपको वेट करना है। जैसे इस विक पे कैंडल क्लोज होती है आपका स्ट्रक्चर break हो जाएगा, MSB हो जाएगा, या जो भी आप देख रहे हो, CHOCH देख रहे हो, MSB देख रहे हो, MSB है तो MSB यहाँ पे हो गया। अब MSB हुआ सर, अब यहाँ पे देखो ये तो अपना होना चाहिए था क्या, सॉरी यहाँ पे MSB लिखा, बट ये क्या है सर, MSB नहीं है, ये MSS है, Market Structure Shift है। क्यों Market Structure Shift बोल रहे हैं इसको अपन? क्योंकि मार्केट जो है ना सर अभी डिमांड जोन से आ रहा है, मार्केट जो है वो डेली के डिमांड जोन से आ रहा है, तो इसको अपन स्ट्रक्चर शिफ्ट बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। क्यों? अगर कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे स्ट्रक्चर डाउन की तरफ break हुआ, इसको लेते हैं सर आपका डाउन की तरफ MSB, इसको डाउन की तरफ MSB लिखते हैं, इसका कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि यहाँ पे सिर्फ लिक्विडिटी एंड हुई है, MSB नहीं हुआ। ये लिक्विडिटी एंड है, ये हाई break हुआ, MSB कहलाएगा। बट यहाँ पे अपन ने स्ट्रक्चर शिफ्ट क्यों लिखा, क्योंकि डेली के हिसाब से मार्केट डिमांड जोन के अंदर आया, मतलब ओवरऑल जो ट्रेंड है अब इसका बाइंग में चेंज हो चुका है। ओके, ये मैंने एग्जाम्पल बताया, बाकी ये MSB भी इसको आप बोल सकते हैं क्योंकि मार्केट तो ओवरऑल ट्रेंड में ही है, ट्रेंड में ही ना, बाइंग के ट्रेंड में गया था तो स्ट्रक्चर शिफ्ट तो हुआ नहीं है। अगर मार्केट इधर से गिरता, मान लो इस तरह गिरता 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 और इसको टेस्ट के ऊपर अगर ये प्रीवियस swing high को break कर देता तो ये लिक्विडिटी एंड नहीं था, ये आपका स्ट्रक्चर शिफ्ट ही कहलाएगा क्योंकि मार्केट डिमांड जोन के अंदर आ चुका है, टैप कर चुका है, बाइंग में जा जाएगा, लिक्विडिटी एंड वगैरह नहीं होगी यहाँ पे। आपको आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। चले सर, तो ये अपना Market Structure Shift हुआ। अगर ये डिमांड जोन नहीं होता, ये डिमांड जोन नहीं होता तो फिर ये आपका MSB होता, क्योंकि मार्केट ओवरऑल ट्रेंड में। अब स्ट्रक्चर शिफ्ट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि मार्केट डिमांड जोन के अंदर टेस्ट करके कर रहा है सर। आई होप आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। अब अपन इसके डिमांड जोन को ड्रॉ कर लेते हैं, मतलब टू के पीआई पे। अब यहाँ पे फेयर वैल्यू गैप, ICT के अंदर fair value gap, fair value gap यहाँ पे है कहीं, अच्छा यहाँ पे है, बट ये तो break के पास में अपन लेते हैं इसको ऑर्डर ब्लॉक को, ठीक है। मान लो मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ ओबी ऑर्डर ब्लॉक, ये अपना एक ऑर्डर ब्लॉक है। इसके टेस्ट के ऊपर मैं इसको थोड़ा सा पीछे भी कर देता हूँ। चलो अब मैं चला जाता हूँ सर थ्री मिनट के ऊपर, थ्री मिनट के ऊपर देख लेते हैं। ये अपन जो higher time frame पे देख रहे हैं ना sir, MSB sorry MSS market structure shift, इसको CHOCH बोलते हैं। Higher time frame पे अपन यहाँ पे CHOCH बोल देते हैं क्योंकि मार्केट किसके अंदर, मार्केट डिमांड जोन के अंदर आया और यहाँ पे CHOCH हो गया। ये आपका स्ट्रक्चर मैपिंग है कि अपन स्ट्रक्चर मैप करने के लिए CHOCH का यूज कर रहे हैं। जब उसके अंदर आएगा, ऑर्डर ब्लॉक के अंदर आएगा, अगर lower time frame की बात करें, जैसे मान लो अपन थ्री मिनट पे जाते हैं, वन मिनट पे नहीं आएंगे क्योंकि वन मिनट का बहुत ज्यादा फेक होता है, थ्री मिनट पे आ जाते हैं। अब थ्री मिनट के ऊपर अपन जो देखेंगे ना वो होगा MSS market structure shift. देख लेते हैं यहाँ पे, ओके ओके, ये बना दी इसने लिक्विडिटी, ये आपका क्या हो गया सर, ये आपका बीओएस, ये आपकी लिक्विडिटी, देख लेते हैं। ओके, इसने लिक्विडिटी को हंट किया, कैंडल क्लोज करी, कैंडल क्लोज करना या विक लगना, पहले विक लगी, अपना क्या हो गया लिक्विडिटी शिफ्ट, कैंडल क्लोज हुई, इंड्यूसमेंट हो गया, देखते हैं। ओके, फिर यहाँ पे नीचे की तरफ फिर इंड्यूसमेंट हुआ, स्ट्रक्चर break नहीं है, हाई पॉइंट break नहीं हो रहा है। फिर यहाँ पे देखो ये अपना लिक्विडिटी को हंट किया, जैसे ही लिक्विडिटी को हंट किया हाई पॉइंट अपना इधर आ गया। ओके, अब भी वेट करते हैं, ओके, अब यहाँ पे हाई की लिक्विडिटी भी हंट कर रही है अंदर, ये माइनर अपनी पॉइंट है, इससे अपने को मतलब नहीं है। ओके, ये कैंडल क्लोज हो गई। जैसे ही कैंडल क्लोज हुई यहाँ पे क्या हो गया सर, अपना चोच बोलो या MSS बोलो, Market Structure Shift बोलो, दोनों का नाम अलग अलग है, काम एक ही है। अब मैंने आपको कुछ रूल बताए थे हायर टाइम फ्रेम पे, तो आपको समझ में आ गया कि यार देखो डेली के डिमांड जोन के अंदर आता है तो जो अपना चोच वगैरह होगा या बीओस वगैरह होगा मार्केट को टेस्ट करता है। जैसे मान लो डिमांड जोन है, डिमांड जोन के अंदर आया, अपसाइड की तरफ मार्केट ने स्ट्रक्चर break करा, वो अपना हो गया चोच, क्योंकि मार्केट डिमांड जोन के अंदर है तो फर्स्ट टाइम अपसाइड की तरफ break करा, मतलब चेंज ऑफ कैरेक्टर चोच हो गया। अब मार्केट अगर चोच के अंदर आता है, चोच की जो पीओआई है उसके अंदर आता है, ये हाई टाइम फ्रेम का ऑर्डर ब्लॉक बोलो या हाई टाइम फ्रेम पीआई बोलो, इस पीआई के अंदर आया। पीआई के अंदर आने के बाद में मार्केट अगर लिक्विडिटी वगैरह क्रिएट करता है, जैसे यहाँ पे देखो ये लो की लिक्विडिटी है, ये क्या किया इसने, पूरी ये लिक्विडिटी क्रिएट करी। लिक्विडिटी क्रिएट करने के बाद में अपसाइड की तरफ इसने क्या कर दिया, स्ट्रक्चर को break करा, मतलब Market Structure Shift हो गया। अब शिफ्ट होने के साथ में सर अपन क्या देखेंगे, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या होती है उसके ऊपर डिटेल में वीडियो होगी, बट डिस्प्लेसमेंट ये होती है कि जब मार्केट एक एरिया के अंदर आता है और चोच करता है तो वो एग्रेसिव तरीके से चोच करना चाहिए, मतलब लगातार करना। जैसे यहाँ पे देखो बड़ी बड़ी कैंडल है और इसके अंदर इंबैलेंस भी है, ये देखो ये, ये आपका इंबैलेंस हो गया, ये आपका इंबैलेंस हो गया, ठीक है। तो जो अपन break से पहले का इस इंबैलेंस को लेते हैं तो ये अपना एक बाइंग का जोन है सर। मतलब दो चीजें होनी चाहिए, पहला कि मार्केट अगर लोअर टाइम फ्रेम पर चोच कर रहा है तो वो क्लियर नहीं होना चाहिए। जैसे अगर अपन यहाँ पे देखें तो इस तरह बीओएस बीओएस बीओ तुरंत चोच करा, ये आपका थोड़ा बहुत हो सकता है break हो जाए, मतलब स्टॉप लॉस हिट होने के चांस होते हैं। बट अगर मार्केट लिक्विडिटी वगैरह क्रिएट करके हंट करके, जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये लिक्विडिटी हंट हुई, हंट होने के बाद में स्ट्रक्चर break हुआ अपसाइड की तरफ, Market Structure Shift हुआ, वैलिड है, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि जब Market Structure Shift करेगा तो वो लगातार कैंडल से करना चाहिए, एग्रेसिव तरीके से, ठीक है। जैसे अगर आप यहाँ पे देखो तो लगातार रेड अपनी ग्रीन कैंडल बनी, फिर ग्रीन कैंडल बनी, फिर एक रेड बनी और फिर लगातार ग्रीन कैंडल, और ये भी बड़ी बड़ी बनी है, ठीक है। तो ये हो गया डिस्प्लेसमेंट, दूसरी चीज हो गई। तीसरी चीज ये कि उसके अंदर एक इंबैलेंस भी होना चाहिए। इंबैलेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये इंबैलेंस, ये इंबैलेंस, तो यहाँ पे इंबैलेंस भी, तीनों चीजें, तो ये अपना प्रॉपर Market Structure Shift है। अगर इनमें ये चीजें नहीं होती है तो ये आपका फेक भी हो सकता है सर। बस इतना ही फर्क है चोच और आपका MMS Market Structure Shift के अंदर। देखते हैं अब इसके टेस्ट के ऊपर क्या होता है, एक सेकंड टेस्ट देख लेते हैं इसका। और दूसरी और चौथी चीज मैंने आपको तीन चीजें बता दी। पहली चीज लिक्विडिटी होनी चाहिए, लिक्विडिटी हंट होनी चाहिए। दूसरी चीज ये है कि मार्केट एग्रेसिव तरीके से break करना चाहिए। तीसरी चीज इंबैलेंस होनी चाहिए। और चौथी चीज, मार्केट जब इस इंबैलेंस को टेस्ट करने के लिए आएगा बाइंग के एरिया के अंदर तो थोड़ा बहुत आके निकल जाना चाहिए, मार्केट प्रॉपर टेस्ट नहीं होना चाहिए, इसके नीचे लिक्विडिटी होनी चाहिए, फिर बाद में मार्केट आके उसको टेस्ट करता है, वो एक परफेक्ट सेटअप होता है सर। देखते हैं देखते हैं ये बनाता नहीं बनाता। ओके ओके ओके, एक मिनट रोक देता हूँ उसको। देखो यहाँ पे मार्केट यहाँ पर रुका, रुकने के बाद में परफेक्ट टेस्ट हुआ, इंबैलेंस का टेस्ट हुआ नहीं हुआ। अब कुछ लोग क्या करेंगे सर, ये इंबैलेंस का टेस्ट हो गया, ये समझेंगे यार इंबैलेंस का टेस्ट हो गया, बाय करो बाय करो बाय करो बाय करो। जी लोग जो लोग यहाँ पे बाय कर रहे हैं एसएल यहाँ पे पड़े हुए, कहाँ पे पड़े हुए, एसएल इसके नीचे पड़े हुए, इस वीक के नीचे। तो इसके नीचे है सर लिक्विडिटी, क्या है सर, इसके नीचे है लिक्विडिटी, ये है अपनी लिक्विडिटी। अब इस लिक्विडिटी का हंट होने का वेट करेंगे और ये जो अपना इंबैलेंस है इसके ऊपर अपन बाय कर लेंगे। देखते हैं क्या होता है। मैं आपको बाइंग के ट्रेड भी लगा देता हूँ, यहाँ पे अपन बाय कर लेते हैं। चलो थोड़ा सा ऊपर बाय कर लेते हैं, स्टॉप लॉस को प्लेस कर देते हैं इसके नीचे दो तीन पिप का स्टॉप लॉस है। और टीपी की बात करें तो देखो यहाँ पे भी डिस्प्लेसमेंट दिख रहा होगा, लगातार कैंडल बन रही है, मतलब अपन इस हाई तक भी टीपी वापस लगा सकते हैं। देखते हैं अब ये आता ही नहीं आता है, देखते हैं।
ओके, फिर वही लिक्विडिटी वगैरह क्रिएट कर रहा है, ये वापस ऊपर चला गया, लोग यहाँ पे बाय कर रहे हैं, फिर एसएल इंटर, मतलब जब जब मार्केट नीचे की तरफ आएगा, यहाँ पे आया, जैसे यहाँ पे इंबैलेंस, ये इंबैलेंस, ये इंबैलेंस, लोग यहाँ पे बाय कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं, और अचानक से गिर के सारे स्टॉप लॉस को हिट कर देगा, ऐसा भी हो सकता है, देखते हैं। <clears throat> ओके ओके ओके, देखो यहाँ पे भी आया था एक, एक बार, देखो यहाँ पे आया मार्केट, आने के बाद में उससे पहले मार्केट ने स्ट्रक्चर शिफ्ट किया। यहाँ पे देखो ये, ये दिख रहा है आपको, ये देखो ये क्या है, ये सारा फेक है। जो आपके एंट्री पॉइंट होते हैं वहीं पे आपको ट्रेड वगैरह करना है, उससे पहले मार्केट कुछ भी करे उससे मतलब अपने को नहीं है। देखो परफेक्ट टेस्ट हुआ इंबैलेंस का, और टेस्ट होते ही डिस्प्लेसमेंट आप देख रहे हो बड़ी बड़ी गेटअप बना के ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस कितना है, तीन पिप का स्टॉप लॉस है, बात करें छत्तीस पिप आपको मिल रहे हैं, समझ गए, रिस्क रिवार्ड रेशियो आपको दिख रहा है। तो ये जो वीडियो है इसके अंदर आपको मैंने क्या बताया, change of character, CHOCH, CHOCH जो होता है वो high time frame structure mapping के लिए होता है, वो lower time frame में Market Structure Shift होता है, जिसके अंदर कुछ चार पांच चीजें और देखनी पड़ती है, तब तब जाके वो जो होता है वो कंफर्म एंट्री अपनी बनती है सर। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आप ट्रेडिंग को लेकर सीरियस हो, सीखना चाहते हो, तो आप मेरे Mentorship Program को ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए सिंपल जो आपको स्क्रीन पर नंबर शो हो रहे हैं इस पर कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, या डायरेक्ट आप मुझसे बात भी कर सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलते हैं बहुत जल्दी नई वीडियो के साथ में। ध्यान रखो, अच्छे से बैक टेस्ट करो, उसके बाद में लाइव मार्केट पे आप जाओ। Okay, thank you so much, bye bye, take care.